हाई गाईज कहते हैं आम फलों का बाश्या है आज कल आम का सीजन आया हुआ है और आप ये देख रहे हैं चौनसा आम है ये बहुत मीठा होता है और मिजे बहुत पसाद है तो खाते गद्दे में इसको उगाऊं इसको लगाऊं तो चौनसा आम की चार गुट्लियां लेकर इसके अंदर का बीज हम निकाल लेंगे मुट्लिया खॉल को काट कर इसमें से बीज हम निकाल लेंगे बीज हम होआई जीए अब इन चारों वीजों को दो दिन तक हल्दी वाले पानी में डूबो के रखेंगे दो दिन बाद इन चारों वीजों को हम दो गमनों में लगाएंगे गमले में छोटी सी ठीक्री रख कर थोड़ा मट्टी डालेंगे उसके बाद को प्रैस कर देंगे ताके एर पॉकर्स खतम होगे तमाम मट्टी डाल कर फिर आम इसके बीज लगाएंगे के बीज लगाने के बाद हल्दी बाला पानी लोगमनों में बरापर बरापर डाल देंगे ताके लिए अब हम बनार को नरे दो भीज भीश्य को आख उसके बाद में दोख इसके लावा सादर पाने भी हम पुरपूर अंदाज में डालेंगे ताकि ट्रेनी जोल से डिप ट्रेन हो जाए दस दिन बाद हमने चार चौंसे आम के बीज लगाए थे दस दिन बाद का रिजल्ट है पंदरा दिन बाद का ये रिजल्ट है चार हमने चौंसे आम के बीज लगाए थे जिसमें से तीन जर्मिनेट हो चुकी है बीज दिन बाद बीज दिन बाद का ये बीज दिन बाद का ये जब दिन बाद का ये लो जाए चालिस दिन बाद चालिस दिन बाद हमारा आमका पोदा थोड़ा बड़ा हो गया है और बहुत खुबसूरत भी है चालिस दिन बाद हो गया है